Well well, दोस्तों, अगर आप एक android या आईओएस यूज़र हैं, अगर आपको डेटा ट्रांसफ़र करना है android to android तो आसानी से कर सकते हैं। iPhone to iPhone अगर करना है तो भी एक बार समझ में आ सकता है कि कर सकते हैं, लेकिन अगर हमें android से iPhone में या फिर iPhone से android में डेटा ट्रांसफ़र करना होता है तो काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और आदत सी पड़ गई होगी। अगर आप iPhone यूज़र्स हैं तो या तो आप डेटा भेजते ही नहीं होंगे, या फिर भेज भेज अगर भेजना भी होगा तो आपको पैतरा पता होगा किस तरीके से हमें डेटा को ट्रांसफ़र करना है। आज इस वीडियो में आपको चार ऐसे तरीके बताऊंगा, वो भी बहुत ही सिंपल से तरीके होंगे जिसके थ्रू आप android से iPhone में और iPhone से android में डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए वो चार तरीके कौन कौन से हैं। सबसे जो पहला है वो है आप अपने सिस्टम का यूज़ करोगे, मतलब अपने iPhone को अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर देना है। कनेक्ट करने के बाद आप इस कंप्यूटर से डेटा को ट्रांसफ़र करोगे अपने android डिवाइस में। बाकी की अगला कैसे है, इसके लिए सबसे पहले हम जो हमें कंप्यूटर की हेल्प से डेटा ट्रांसफ़र करना है, इसके लिए हम लाइटनिंग केबल को अपने फ़ोन से कनेक्ट करेंगे। उसके बाद से फिर इसको जो हम लगा देंगे अपने लैपटॉप में, यहाँ पे मैंने इसको लगा दिया। उसके बाद से फिर क्या करना है आपको, ये जो फ़ोन है इस फ़ोन को आपको पहले अनलॉक करना है। अनलॉक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे सिक्योरिटी जो होगा ट्रस्ट पे क्लिक करके जो पिन है वो आपको एंटर कर देना है। तो ऑलरेडी मैं यहाँ पे कर चुका हूँ, एंटर कर चुका हूँ। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे आ, सर्च, यहाँ पे स्टार्ट बार पे आपको जाना है और यहाँ पे आप फ़ोटोज़ का सेक्शन देख रहे हो, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे जो इंटरफेस देख पा रहे हो कि यहाँ पे बहुत सारे फ़ोटोज़ हमें देखने को मिल रहे हैं और इसमें जो एक्सटर्नल डिवाइसेस हैं इसमें iPhone आ, मतलब एप्पल iPhone का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इस पर आप क्लिक करोगे तो आप देख पा रहे हो कि इस iPhone में जितने भी फ़ोटोज़ वगैरह होंगे सभी फ़ोटो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे और जो भी ट्रांसफ़र करना होगा आप इसे आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हो। कैसे करना है, अभी क्या करना है हमें, मान लीजिए हमें इस फ़ोटो को भेजना है तो इस पर मैं क्लिक कर दूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड वन आइटम, मतलब एक आइटम को हमने ऐड किया, और भी चाहो तो आइटम्स यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसके बाद से फिर यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि इंपोर्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, मतलब हम फ़ोटोज़ को इंपोर्ट कर रहे हैं। इस पर हम क्लिक करेंगे और कितने जो है अकाउंट है वो है वो इससे अटैच्ड हैं या कितने फ़ोन कनेक्टेड हैं। तो अगर मैं यहाँ पे अभी मेरा iPhone कनेक्टेड है, अगर मैं अपने android डिवाइस को कनेक्ट करूँ तो android डिवाइस भी यहाँ पे हमें कनेक्टेड दिखाई देगा। तो क्या करना है हमें फ़िलहाल अभी के लिए यहाँ पे ऐड वन मैंने एक फ़ोटो पे क्लिक कर लिया है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड वन आइटम पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हो कि ये आपके सिस्टम में कॉपी होगा। तो ये जो पिक्चर वाला सेक्शन है उस पिक्चर में कॉपी होगा। तो यहाँ पे पिक्चर मैंने सेलेक्ट किया है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही इंपोर्ट पे आपने क्लिक किया कि यहाँ पे आपको एक मैसेज देखने को मिल रहा है कि सक्सेसफुली जो है आपके iPhone से ये पिक्चर में चला गया। वो पिक्चर है कहाँ वो हम देख देख लेते हैं अभी फ़िलहाल। तो यहाँ पे जो पिक्चर वाला सेक्शन है और ये देख पा रहे हो कि ये फ़ोटो था जिस फ़ोटो को मैंने भेजा है, मतलब इस कंप्यूटर में। अब क्या करना है, आपको अपने android डिवाइस को इस कंप्यूटर से कनेक्ट कर देना है और कनेक्ट करने के बाद आप बहुत आसानी से इस फ़ोटो को उठा के अपने android डिवाइस में डाल सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से जो पहला स्टेप है कि हम अपने android से iPhone में या iPhone से android में डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। अगला है हमारा, हम यूज़ करेंगे गूगल ड्राइव का। गूगल ड्राइव की हेल्प से भी हम डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली आपको अपने ऐप स्टोर पे जाना है। ऐप स्टोर पे जाने के बाद सिंपली आपको सर्च कर लेना है गूगल ड्राइव, और ड्राइव जो है वो आपके iPhone के लिए यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। तो ये ड्राइव मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। अब इसमें आपको अपना फ़ोटोज़ वगैरह जो है इसमें अपलोड कर देना है। अपलोड करने के लिए यहाँ पे जो प्लस वाला सेक्शन पे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपलोड पे जाओगे, अगर फाइल फोल्डर जो भी अपलोड करना है आप अपलोड कर दोगे, ये ड्राइव में आपका सेव हो जाएगा। और इसी आईडी से आपको लॉगिन कर लेना आपको अपने android में। और यहाँ से भी क्या है कि आप अपने डेटा को जब दोनों जगह लॉगिन करोगे तो iPhone का डेटा इसमें मर्ज हो जाएगा और और आपका जो android का डेटा है वो iPhone में चला जाएगा। तो गूगल ड्राइव की हेल्प से भी आप बहुत आसानी से डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वहीं पे अगर मैं गूगल फ़ोटोज़ की बात करूं तो गूगल फ़ोटोज़ को भी आप ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करने के बाद वहां से भी जितने भी फ़ोटोज़ हैं उस फ़ोटोज़ को आपको इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करने के बाद वापस से आप वही सेम आईडी आप अपने android डिवाइस में गूगल फ़ोटोज़ आप अपलोड कर लो। अपलोड करने के बाद आप बहुत आसानी से डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हो। मतलब सारे फ़ोटोज़ आपके उसमें रहेंगे, गूगल फ़ोटोज़ में रहेंगे, और वही आइडिया जो आप android में लॉगिन करोगे तो सारे फ़ोटोज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और वहाँ से आप बहुत आसानी आसानी से जो है अपने डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने android डिवाइस में या फिर android से iPhone में कर सकते हैं। जो फोर्थ तरीका है वो भी काफ़ी शानदार है। iPhone से आपको android में डेटा ट्रांसफ़र करना है तो इसके लिए आप अपने android फ़ोन को उठाओ और वहाँ पे सर्च बार में आपको सर्च करना होगा आई क्लाउड डॉट कॉम, ये सर्च कर लेना है। अब यहाँ पे क्या है कि आपको जो मतलब आपकी आई अकाउंट है, जो आई क्लाउड वाला अकाउंट है, उसको आपको लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पे मैं साइन इन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड इसमें एंटर करना होगा और ये काफ़ी सेफ़ है। यहाँ पे मैंने इसको लॉगिन कर लिया है और लॉगिन करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे ये जो सेक्शन दिख रहा है आपका, इतने सारे डॉट दिख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये फोटो वाला सेक्शन है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है और जितने भी फ़ोटोज़ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं वो सभी फ़ोटो हमारे ड्राइव में हैं और इस ड्राइव में इस ड्राइव के जितने भी डेटा है उन डेटा को हम अपने android डिवाइस में ट्रांसफ़र कर सकते हैं बहुत आसानी से। कैसे करना है, इनमें से किसी भी पिक्चर को अगर आपको अपने android डिवाइस में भेजना है जिसमें अपलोड कर रहा हूँ, उसके लिए आपको उस फोटो पे क्लिक कर लेना होगा। फिर यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। अब यहाँ से आप ऐड टू एल्बम या डाउनलोड या हाइड, आप कैंसिल कुछ भी कर सकते हो।
तो इस तरीके से आप अपने iPhone से android में डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और अपने android से iPhone में डेटा को आसानी से भेज सकते हैं। तो ये तरीका हो गया टोटल टोटल चार तरीके मैंने आपको बताया। पहला, आप विंडोज़ लैपटॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, आप गूगल ड्राइव का यूज़ कर सकते हैं, फ़ोटोज़ का यूज़ सकते हैं, गूगल फ़ोटोज़ का। उसके बाद से आई क्लाउड डॉट कॉम जो वेबसाइट है उसकी हेल्प से आप कहीं पे भी किसी भी सिस्टम में अपने फ़ोन का सब कुछ बैकअप ले सकते हैं, जो भी डेटा आप उसमें सेव किए होंगे। I hope आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। फिर भी इससे रिलेटेड कोई सुझाव हो, कोई सजेशन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।